नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल Daily Product Comparison पर। दोस्तों, सब्जियों को खाने के कई सारे फ़ायदे हैं। ब्रोकली और फूल गोभी दोनों का ही हमारी रसोई में कई तरीके से इस्तेमाल होता है और दोनों ही स्वास्थ्य के हिसाब से बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद मानी जाती हैं। अगर हम साइंस की भाषा में कहें तो ये दोनों ही सब्जियां ब्रैसिका फैमिली की मेंबर्स हैं, जिसका मतलब है कि एक ऐसी सब्जी का प्रकार जिसमें फूलदार गोभी हो। न्यूट्रिशन के अकॉर्डिंग अगर हम इन्हें देखें तो ब्रोकली हमेशा ही फूल गोभी से ज़्यादा फ़ायदेमंद मानी जाती है। ब्रोकली और फूल गोभी दोनों में ही कैल्शियम, विटामिन और फाइबर का लेवल काफ़ी ज़्यादा होता है, फिर भी दोनों में कैलोरी कम होती है। फोलेट, मैग्नीज, प्रोटीन और अन्य विटामिन्स भी पाए जाते हैं। दोनों के अलग-अलग फ़ायदे हैं और दोनों ही एक स्वस्थ आहार का हिस्सा मानी जाती हैं। लेकिन ऐसे में समस्या ये आती है कि इन दोनों में से बेहतर कौन सा है, ये पता लगाना एक बहुत ही मुश्किल काम होता है। तो इसी बारे में बताने के लिए हम अपना ये आज का वीडियो आपके लिए लेकर आए हैं, जिसमें हम आपको ये बताएंगे कि इन दोनों के क्या-क्या फ़ायदे हैं और इनमें से कौन सा आपके लिए बेस्ट है। सबसे पहले अगर हम ब्रोकली और फूल गोभी के लाभ की बात करें तो अन्य सब्जियों के समान फूल गोभी विशेष रूप से हाई ग्लूकोसाइनोलेट्स और आइसोथायोसाइनेट्स होती हैं। वहीं ब्रोकली एंटीऑक्सीडेंट है, इसीलिए ये कैंसर सेल्स के विकास को धीमा करने में हेल्प करती हैं। ग्लूकोसाइनोलेट्स खाने से कैंसर का खतरा कम हो सकता है, क्योंकि ये कार्सिनोजेंस को हटाने या बेअसर करने में भी हेल्प करती है, या ऐसे हार्मोन से संबंधित कैंसर को रोकने के लिए आपके शरीर के हार्मोन लेवल को भी अफेक्ट करती है। पर ब्रोकली में ये गुण फूल गोभी से ज़्यादा पाया जाता है। हालांकि ब्रोकली में वेजी कैलोरी ज़्यादा पाई जाती है तो गोभी में कार्ब्स ज़्यादा पाए जाते हैं। फूल गोभी में थोड़े कम कैलोरीज होते हैं, इसीलिए ये वज़न कम करने वालों के लिए सबसे अच्छी मानी जाती है। वैसे तो ब्रैसिका फैमिली के सभी सदस्य जैसे कि ब्रोकली, फूल गोभी, केल, स्प्राउट्स, पत्ता गोभी एक्सेट्रा को सूजन के लिए काफ़ी अच्छा माना जाता है। अगर हम न्यूट्रिशंस की माने तो इन सब्जियों को सल्फ्यूरिक का अच्छा सोर्स माना जाता है। ये आपके शरीर के बायोकेमिकल मेटाबॉलिज्म को भी बेहतर बनाता है, जो कि सूजन को कंट्रोल करता है और आपके बॉडी में डिटॉक्सिफिकेशन में भी हेल्प करता है। ये दोनों ही हमारे हार्ट के लिए भी काफ़ी बेनिफिशियल माने जाते हैं। और अगर हम ब्रोकली की बात करें तो ये कैंसर को दूर करने के अलावा हमारे ब्लड हमारे ब्लड सर्कुलेशन को बैलेंस रखने में भी हेल्प करती है। अब अगर हम इन दोनों में पाए जाने वाले पोषक तत्वों की बात करें तो इन दोनों ही सब्जियों में कई सारे महत्वपूर्ण पोषक तत्व और स्वास्थ्य संबंधी लाभ पाए जाते हैं। ये दोनों ही क्यूसीफेरस वेजिटेबल्स हैं और इनमें फाइबर, विटामिन्स, मिनरल्स और एंटीऑक्सीडेंट्स भरपूर मात्रा में पाए जाते हैं। अगर हम कॉलीफ्लावर यानी कि फूल गोभी की बात करें तो इसमें विटामिन सी पाया जाता है, फाइबर पाए जाते हैं और एंटीऑक्सीडेंट्स पाए जाते हैं। कॉलीफ्लावर में जो विटामिन सी होता है वो इम्यून सिस्टम को मजबूत बनाता है। वहीं अगर हम इसमें पाए जाने वाले फाइबर की बात करें तो ये डाइजेशन के लिए भी काफ़ी बेनिफिशियल माना जाता है। और वहीं अगर हम इसमें पाए जाने वाले एंटीऑक्सीडेंट्स की बात करें तो ये हमारी बॉडी को फ्री रेडिकल्स से लड़ने में हेल्प करते हैं और कैंसर और कैंसर जैसी बीमारियों के रिस्क को कम करते हैं। वहीं अगर हम ब्रोकली में पाए जाने वाले पोषक तत्वों की बात करें तो इसमें विटामिन सी की जगह विटामिन के ज़्यादा मात्रा में पाया जाता है। इसके अलावा इसमें फोलेट पाया जाता है और एंटीऑक्सीडेंट्स भी पाए जाते हैं। अगर हम विटामिन के की बात करें तो ये हड्डियों के स्वास्थ्य के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण माना जाता है, यानी कि ये आपके हड्डियों के विकास को में हेल्प करता है। और वहीं अगर हम फोलेट की बात करें तो ये विटामिन बी का एक टाइप होता है जो कि गर्भावस्था के समय में काफ़ी महत्वपूर्ण माना जाता है। और वहीं अगर हम इनमें पाए जाने वाले एंटीऑक्सीडेंट्स की बात करें तो ये कैंसर और अन्य क्रॉनिक बीमारियों के खिलाफ काफ़ी महत्वपूर्ण होते हैं। आइए अब ये जान लेते हैं कि इन दोनों में से बेस्ट कौन सी है, यानी कि आपके लिए कौन सी बेहतर मानी जाती है। तो अगर हम पोषण के लिहाज से देखें तो ब्रोकली ज़्यादा बेहतर मानी जाती है क्योंकि इसमें कैल्शियम, विटामिन और फाइबर के लेवल्स काफ़ी ज़्यादा देखे जाते हैं। फिर भी दोनों शाकाहारी कैलोरी में कम और फोलेट, मैग्नीज और प्रोटीन और अन्य विटामिन जैसे सामान्य पोषक तत्वों में उच्च हैं। तो इन कंक्लूजन हम ये कह सकते हैं कि ये दोनों ही आपकी हेल्थ के लिए काफ़ी ज़्यादा फ़ायदेमंद होती हैं, लेकिन अगर हम इनके दोनों में से किसी एक के सिलेक्शन की बात आए तो आप ब्रोकली का सिलेक्शन कर सकते हैं। दोस्तों कॉलीफ्लावर या ब्रोकली दोनों ही फ़ायदेमंद होते हैं, लेकिन सबसे ज़्यादा फ़ायदेमंद कौन सा है ये आपके व्यक्तिगत स्वास्थ्य, पोषक आवश्यकताओं और अन्य फैक्टर्स पर भी निर्भर करता है। तो दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही। आपको ये वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर आप ऐसी ही इंफॉर्मेटिव वीडियोस इन फ्यूचर भी चाहते हैं तो हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब करें। वीडियो में अंत तक जुड़े रहने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।